हेलो फ्रेंड, आज हम इस वीडियो में आप लोगों को बताएंगे मानव शरीर यानी कि human body से रिलेटेड टॉप 20 objective Queation जो आपके हर एग्जामों के लिए सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिया गया है। तो आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए चलते हैं वीडियो की ओर। क्वेश्चन नंबर वन है, मनुष्य का सामान्य तापमान कितना होता है? देखिए, मनुष्य के शरीर का जो सामान्य तापमान होता है, टेम्परेचर होता है, वो कितना होता है? ऑप्शन ए है 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट, ऑप्शन बी है 37 डिग्री सेल्सियस और ऑप्शन सी है 310 डिग्री केल्विन और ऑप्शन डी है इनमें से सभी। कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो सही है, इनमें से सभी। अब सभी कैसे होगा हम आपको बता देते हैं। जैसे देखिए, फ़ारेनहाइट में अगर मेजरमेंट करना होता है तो 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है बॉडी का टेम्परेचर, और ऑप्शन बी है 37 डिग्री, तो वो सेल्सियस में होता है 37 डिग्री, और केल्विन में जो है वो 310 डिग्री, डिग्री केल्विन होता है। इसलिए ऑप्शन डी जो है वो सही है, इनमें से सभी। तीनों का जो तरीका है मेजरमेंट करने का वो अलग-अलग होता है, और अगर इससे कम या ज़्यादा हो जाता है बॉडी का टेम्परेचर तो उसको बीमारी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य लोहा किससे प्राप्त करता है? देखिए, मनुष्य जो है वो लोहा किससे प्राप्त करता है, आयरन का मात्रा किससे प्राप्त करता है? ऑप्शन ए है पनीर, ऑप्शन बी है पालक और ऑप्शन सी है मछली और ऑप्शन डी है दूध। किससे जो है वो मनुष्य को लोहा प्राप्त होता है, आयरन प्राप्त होता है? तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो सही है, पालक से जो है वो लोहा का मात्रा, आयरन का मात्रा मिलता है, ठीक है। और अगर पूछ दिया जाए कि आयरन के कमी से शरीर में क्या हो जाता है, तो आयरन के कमी से शरीर में जो है वो एनीमिया का रोग हो जाता है। और पूछ दिया जाए कि विटामिन जो है वो कौन सा प्राप्त होता है, तो देखिए पनीर, पनीर में विटामिन डी मिलता है, पालक में विटामिन ए मिलता है, मछली में ए और डी दोनों मिलता है और दूध में विटामिन डी मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में सबसे बड़ा हड्डी कौन है? देखिए, शरीर में सबसे बड़ा हड्डी कौन है? ऑप्शन ए स्टेपीज, ऑप्शन बी है फीमर और ऑप्शन सी है टिबिया और ऑप्शन डी है कोई नहीं। तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो सही है, शरीर में सबसे बड़ा हड्डी जो है वो फीमर है जो जांघ में होता है, ठीक है। और स्टेपीज हम आपको बता देते हैं शरीर का सबसे छोटा हड्डी होता है जो कानों में होता है, और टिबिया जो भी, टिबिया जो हड्डी है वो घुटने में होता है, ठीक है। ऑप्शन सी है टिबिया, तो टिबिया जो हड्डी है वो घुटने में होता है। तो शरीर में सबसे बड़ा हड्डी कौन है? फीमर है, ऑप्शन बी सही है, फीमर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग कौन है? देखिए, मानव शरीर का सबसे बड़ा आंत-, आंतरिक अंग जो है वो कौन है, मतलब कि शरीर के अंदरूनी अंग जो होता है, इंटरनल बॉडी पार्ट्स, वो कौन सा सबसे बड़ा है? तो ऑप्शन है मस्तिष्क, ऑप्शन बी है यकृत और ऑप्शन सी है गुर्दा और ऑप्शन डी है हृदय। कौन सा अंग जो है वो सबसे बड़ा होता है अंदरूनी का, मतलब कि अंदर का? तो यहाँ पे ऑप्शन जो सी है, ठीक है, सी नहीं, ऑप्शन बी जो है यकृत, वो सही है। देखिए, यकृत जो है वो सही है, कैसे हम आपको बता देते हैं। मस्तिष्क का जो वजन है वो 1360 ग्राम होता है, ठीक है।
और ऑप्शन बी है यकृत, तो यकृत का जो वजन होता है वो 1500 ग्राम होता है। और गुर्दे का जो वजन होता है, गुर्दे मतलब किडनी, उसको 290 ग्राम होता है। दोनों किडनी को मिलाकर के 290 ग्राम होता है, एक का होता है 140 और दूसरे का होता है 150, मतलब कि 290 या 300 के आसपास होता है। और हृदय का वजन जो है वो 300 ग्राम होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन जो बी है वो सही है। यकृत जो है वो मानव शरीर का सबसे बड़ा अंदरूनी अंग होता है या आंतरिक अंग होता है। अगर आपसे पूछ दिया जाए कि मानव शरीर का बाह्य बाह्य अंग सबसे बड़ा कौन है या बाहरी अंग कौन है, तो वो होता है त्वचा। त्वचा जो है वो सबसे बड़ा बाहरी अंग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में रक्त का थक्का किस विटामिन से बनता है? Option A vitamin K, option B vitamin A और ऑप्शन सी विटामिन ए और ऑप्शन डी है विटामिन ई। किस विटामिन से मानव शरीर में रक्त का थक्का बनता है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही है, विटामिन के। ठीक है, विटामिन के के उपस्थिति में रक्त का थक्का बनता है। और क्वेश्चन इस तरीके से भी रहता है कि विटामिन के के कमी से कौन सा रोग होता है, तो रक्त का थक्का नहीं बनता है। ठीक है, ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर का सबसे छोटा कोशिका कौन है? ऑप्शन ए शुक्राणु, ऑप्शन बी अंडाणु और ऑप्शन सी तंत्रिका तंत्र और ऑप्शन डी है कोई नहीं। कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो यहाँ पे हम आपको बता देते हैं कि ऑप्शन ए जो है वो सही है, शुक्राणु जो है वो मानव शरीर का सबसे छोटा कोशिका है। और आपको बता देते हैं कि अंडाणु जो है वो मानव शरीर का सबसे बड़ा कोशिका है और तंत्रिका तंत्र जो है वो मानव शरीर का सबसे लंबा कोशिका है। तो तीनों हम आपको क्लियर कर चुके हैं, शुक्राणु जो है वो सबसे छोटा कोशिका है, अंडाणु जो है वो सबसे बड़ा कोशिका है और तंत्रिका तंत्र जो है वो सबसे लंबा कोशिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रक्त का भाग नहीं है? Option A RBC, option B है डब्ल्यूबीसी और ऑप्शन सी है प्लाज्मा और ऑप्शन डी है प्लेसेंटा। कौन सा रक्त का भाग नहीं है? तो यहाँ पे हम आपको बता देते हैं कि ऑप्शन जो डी है वो सही है, प्लेसेंटा जो है वो रक्त का भाग नहीं है। आरबीसी रक्त का भाग है, डब्ल्यूबीसी वो भी रक्त का भाग है, प्लाज्मा वो भी रक्त रक्त का भाग है। और रक्त को कितने भागों में बांटा गया है? तो चार भागों में बांटा गया है, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लाज्मा और प्लेटलेट्स। ठीक है, एक प्लेटलेट्स होता है और प्लेसेंटा दिया हुआ रहता है तो कंफ्यूज हो जाते हैं कुछ लोग। तो आरबीसी का फुल फॉर्म होता है रेड ब्लड सेल, डब्ल्यूबीसी का फुल फॉर्म होता है व्हाइट ब्लड सेल और प्लाज्मा तो प्लाज्मा है ही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंसुलिन के कमी के कारण होने वाला रोग है। Option A beri beri, option B है डायबिटीज और ऑप्शन सी है घेंघा और ऑप्शन डी है एनीमिया। कौन सा जो रोग है वो इंसुलिन के कमी से होता है? तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो सही है, डायबिटीज़। डायबिटीज़ जो है वो इंसुलिन के कमी से होता है और बेरी बेरी जो है वो विटामिन बी वन के कमी से होता है और घेंघा जो है वो विटा घेंघा जो है वो आयोडीन के कमी से होता है और एनीमिया जो बीमारी है वो आयरन के कमी से होता है। और आपको बता देते हैं कि डायबिटीज़ और इंसुलिन का खोज कौन किए थे? तो डायबिटीज़ और इंसुलिन का खोज जो किए थे वो किए थे बेटिंग ने, ठीक है, वेटिंग ने किए थे। और ये इन, जो इंसुलिन है वो डायबिटीज़ के बीमारी में वैक्सीन लगवाया लगवाया जाता है। और डायबिटीज़ दिवस कब मनाया जाता है? तो चौदह नवंबर को मनाया जाता है। ये इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल रक्त कण का निर्माण कहाँ होता है? देखिए रेड ब्लड सेल जो आरबीसी है उसका आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है? रेड ब्लड सेल का निर्माण कहाँ होता है? अस्थि मज्जा में होता है, प्लीहा में होता है, यकृत में होता है या हृदय में होता है? कहाँ पे होता है? तो देखिए ऑप्शन ए जो है वो सही अस्थि मज्जा में होता है और अस्थि मज्जा को इंग्लिश में बोन मैरो बोला जाता है, बोन मैरो बोला जाता है, ठीक है। जो बीच में हम आपको बताते थे कि वो बोन मैरो कैसा होता है, जो हड्डी होता है, ठीक है, उसके में बीच में जो सुराख होता है, जाली जाली जैसा सुराख, वो उसी को क्या बोला जाता है? बोन मैरो बोला जाता है। लेकिन अगर आपसे पूछ दिया पूछ दिया, दिया जाए कि जो बच्चा होता है, छोटा बच्चा, उसको में मतलब कि कहाँ पे आरबीसी का निर्माण होता है या भ्रूण में जो पल रहा बच्चा है उसमें कहाँ आरबीसी का निर्माण होता है, तो वो लीवर में होता है, क्योंकि उसका हड्डी जो है वो पूरी तरीके से तैयार नहीं रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल रक्त कोशिकाओं को अन्य नाम से जाना जाता है। ऑप्शन ए एरेथ्रोसाइट और ऑप्शन बी है ल्यूकोसाइट और ऑप्शन सी है ए और बी दोनों और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है सही है, एरेथ्रोसाइट। लाल रक्त कण आरबीसी को अन्य नाम से जाना जाता है एरेथ्रोसाइट, और ल्यूकोसाइट जो है वो डब्ल्यूबीसी के अन्य नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन है, लाल रक्त कोशिकाओं के अन्य नाम से जाना जाता है तो एरेथ्रोसाइट और डब्ल्यूबीसी ल्यूकोसाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दांत दांत और हड्डियों के लिए कौन सा तत्व जरूरी है? ऑप्शन ए कैल्शियम और ऑप्शन बी है फास्फोरस और ऑप्शन सी है ए और बी दोनों और ऑप्शन डी है कोई नहीं। कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें से? तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो सही है, ए और बी दोनों। देखिए दांतों और हड्डियों के लिए कैल्शियम भी जरूरी है और फास्फोरस भी जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कानों में कुल कितने हड्डियाँ होता है? देखिए अगर कान यहाँ पे रहता तो अलग हो जाता है और कानों हो, कानों यहाँ पे लिखा हुआ है तो अलग हो जाएगा। ऑप्शन है तीन, ऑप्शन बी है छः और ऑप्शन सी है बारह और ऑप्शन डी है चौदह। कितना होता है कानों में कुल कितनी हड्डियाँ होता है? तो यहाँ पे ऑप्शन जो बी है वो सही है, छः हड्डियाँ होता है कानों में। और आपको बता देते हैं कि अगर एक कान की बात किया जाता है तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही होता, मतलब एक कान में तीन होता है और दूसरे कान में तीन होता है, मतलब टोटल मिला करके छः होता है कान में हड्डियाँ। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य मनुष्य के दांतों के अध्ययन को क्या कहते हैं? मनुष्य के दांतों के अध्ययन को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए कार्डियोलॉजी और ऑप्शन बी है ओडोंटोलॉजी और ऑप्शन सी है न्यूरोलॉजी और ऑप्शन डी है हेमेटोलॉजी। क्या कहते हैं? तो यहाँ पे ऑप्शन जो बी है वो सही है, ओडोंटोलॉजी कहते हैं। मनुष्य के दांतों के अध्ययन को क्या कहते हैं? ओडोंटोलॉजी कहते हैं। और कार्डियोलॉजी जो है वो हृदय के अध्ययन को कहते हैं और ओडोंटो ओडोंटोलॉजी दांत के अध्ययन को कहते हैं, न्यूरोलॉजी ब्रेन के अध्ययन को कहते हैं, हेमेटोलॉजी जो है वो रक्त के अध्ययन को कहते हैं। और हृदय से रिलेटेड, दांत से रिलेटेड, ब्रेन से रिलेटेड और रक्त से रिलेटेड, चारों से रिलेटेड जो है वो हम वीडियो बना चुके हैं। अगर आप वो वीडियो नहीं देखें तो आप वो वीडियो चैनल को ओपन करके देख सकते हैं या प्ले लिस्ट में आपको मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव हृदय के अध्ययन को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए कार्डियोलॉजी और ऑप्शन बी विटामिनोलॉजी और ऑप्शन सी हिपेटोलॉजी और ऑप्शन डी है हेमेटोलॉजी। कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें से कि मानव के हृदय मानव के हृदय के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो कार्डियोलॉजी कहते हैं। और विटामिनोलॉजी जो है वो विटामिन के अध्ययन को कहते हैं। और विटामिन से भी रिलेटेड हम एक वीडियो बना चुके हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के दांत किसके कमी से पीला होता है? ऑप्शन ए फ्लोरीन और ऑप्शन बी है क्लोरीन और ऑप्शन सी है कार्बन और ऑप्शन डी है मोलर। देखिए मनुष्य के दांत जो है वो किसके कमी से पीला होता है? तो फ्लोरीन के कमी से पीला होता है। ऑप्शन ए सही है फ्लोरीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में संक्रमण रोग वाला विटामिन कौन है? देखिए मानव शरीर में संक्रमण रोकने वाला रोकने वाला विटामिन कौन है? ऑप्शन ए विटामिन है, ऑप्शन बी विटामिन बी और ऑप्शन सी है विटामिन सी और ऑप्शन डी है विटामिन डी। कौन सा विटामिन जो है वो मानव शरीर को संक्रमण रोकता है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही विटामिन ए। विटामिन ए जो है वो संक्रमण बीमारी से रोकता है मानव शरीर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन का भंडारण मानव शरीर के किस अंग को माना जाता है? देखिए विटामिन का भंडारण मतलब कि किस अंग में विटामिन जमा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए है किडनी और ऑप्शन बी है लीवर और ऑप्शन सी है स्टोमेच और ऑप्शन डी है फेफड़ा। कौन सा अंग में विटामिन जमा होता है? तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही है लीवर। लीवर में जो है वो विटामिन जमा होता है। अगर आपसे पूछ दिया जाए कि विटामिन में कौन सा विटामिन जमा होता है, कि मतलब कि लीवर में कौन सा विटामिन जमा होता है, विटामिन ए जमा होता है या विटामिन बी जमा होता है, तब क्या करेंगे, तब कौन सा जो क्या जवाब देंगे? तो लीवर में विटामिन ए जमा होता है, ठीक है। विटामिन ए भरपूर मात्रा में जमा होता है। और अगर अगर आपसे पूछ दिया जाए कि विटामिन ए लीवर में कौन कौन सा विटामिन पाया जाता है, तो विटामिन ए पाया जाता है। अगर आप लोग मांसाहारी हैं तो विटामिन ए अगर आप चाहते हैं तो लीवर को खा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पाचन तंत्र का भाग नहीं है? ऑप्शन ए लीवर, ऑप्शन बी है हार्ट और ऑप्शन सी है माउथ और ऑप्शन डी है स्टोमेच। कौन सा अंग जो है वो पाचन तंत्र का भाग नहीं है? तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो सही है, हार्ट। हार्ट जो है वो कोई भी पाचन तंत्र का भाग नहीं है, लीवर है, माउथ है, स्टोमेच है, ठीक है। लीवर से एक प्रकार का जूस निकलता है जो भोजन को पचाने में मदद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त का पीएच मान कितना होता है? ऑप्शन है चार पॉइंट फाइव मतलब फोर पॉइंट फाइव और ऑप्शन बी है सेवन पॉइंट फोर और ऑप्शन सी है सिक्स पॉइंट फोर और ऑप्शन डी है सेवन। कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो देखिए रक्त का जो पीएच मान होता है वो होता है सेवन पॉइंट फोर, ठीक है, सेवन पॉइंट फोर होता है। अब और बता देते हैं कि सेवन पॉइंट फोर जो है वो और किसका किसका होता है, तो आंसू का भी सेवन पॉइंट फोर ही होता है और लार का जो पीएच मान होता है वो भी सेवन पॉइंट फोर ही होता है, मतलब कि आंसू का सॉरी आंसू का सेवन पॉइंट फोर होता है और लार का जो पीएच मान होता है वो सिक्स पॉइंट फाइव से लेकर के सेवन पॉइंट फाइव के बीच में होता है। तो सेवन पॉइंट फोर जो है वो ज़्यादा सेवन पॉइंट फोर ही आपको पढ़ने के लिए मिलता है लार का पीएच मान। और ये फोर पॉइंट फाइव जो है वो हम आपको बताते हैं कि ये टमाटर का पीएच मान है और सिक्स पॉइंट फोर जो है वो दूध का पीएच मान होता है और सेवन जो है वो शुद्ध जल का पीएच मान होता है। शुद्ध जल का पीएच मान और नमक का पीएच मान कितना होता है, सात होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा त्वचा का रंग प्रदान करता है? Option A melanin, option B है हेपारिन और ऑप्शन सी है ए और बी दोनों और ऑप्शन डी है कोई नहीं। तो यहाँ पे आप ऑप्शन ए जो है वो सही है, मेलानिन जो है वो त्वचा का रंग प्रदान करता है, मतलब कि गोरा और काला होने का जो निर्भर होता है किस पे निर्भर करता है? मेलानिन पे। जिस जो अगर कोई व्यक्ति अगर ज़्यादा गोरा है तो उसमें मेलानिन कम है और जो व्यक्ति अगर काला है तो मेलानिन ज़्यादा होता है, ठीक है। और हेपारिन जो है वो रक्त को थक्का, मतलब कि शरीर के अंदर रक्त को थक्का नहीं बनने देता है, ये होता है हेपारिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में पित्त कहाँ जमा होता है? ऑप्शन है पित्ताशय, ऑप्शन बी, बी है ग्रहणी और ऑप्शन सी है लीवर और ऑप्शन डी है स्प्लीन। कहाँ पे जो है वो पित्त जमा होता है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही है, पित्त जो है वो पित्ताशय में जमा होता है, ऑप्शन ए सही है। और ये वीडियो अब समाप्त होता है। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन जरूर दबा दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।